नमस्कार, मैं अभी भारत पाकिस्तान बॉर्डर पे हूँ। बाड़मेर यहाँ है और ये मुनाब जो है, मुनाब को दिखाया जा रहा है कि मुनाब मुनाब और इधर तनोट इस तरफ करके दिखाया जा रहा है। अब देखेंगे आप इधर धीरे धीरे आएंगे, ये एक किलोमीटर आगे हम लोग अभी हो करके आए हैं। एक किलोमीटर आगे भारत का बॉर्डर जो है वो बाड़मेर का मुनाब है। और ये जो पूरा इलाका ये जा रहा है, ये शानदार सड़क जो है वो भारत माला करके है। वहाँ लिखा हुआ है कि विदेशी यात्रियों को ये बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का जो है कहाँ से कितना किलोमीटर, दो किलो दो किलोमीटर इसे मुनावो बताया जा रहा है। और ये पूरा इलाका भारत भारत माला है, रोड है जो जैसलमेर की तरफ जा रहा है। ये डेवलपमेंट आपको दिखाई दे रही है, जैसलमेर की तरफ रास्ता जा रहा है और इतना ही दूर ही आपको जो है इस रूप में बना हुआ दिखाई दे रहा है। पीछे हम अभी जब लौट के आ रहे थे, पूरी सड़क जो है जर्जर कंडीशन में बीच में थी, बन रही है सड़कें सड़कें यहाँ। और ये जो पूरा इलाका है ये जैसलमेर बॉर्डर, लोग जैसलमेर की तरफ तो जाते हैं, पर्यटक जाते हैं, लेकिन इधर अभी हमें एक भी आदमी दिखाई नहीं दिया, कोई भी आदमी नहीं दिखाई दिया। ये गाड़ी जा रही है, पीली पट्टी की है, लेकिन ये आप यदि देखेंगे, सामने देखेंगे तो इधर की तरफ जो है निर्माणाधीन निर्माण कार्य जो है वो चल रहा है। वो निर्माण कार्य वहाँ जो है वो उस मतलब ये कि यहाँ आने के लिए इस तरफ से जो बॉर्डर की तरफ जाने के लिए अब सड़कें हो रही है। आर्मी के लोग भी इधर आ पाएँ ये एकदम से दुरूह है, बिल्कुल दुष्कर है उनके लिए कि आर्मी के लोग भी ये सड़क जो है आर्मी के लोग के लिए भी यदि ठीक हो, हो जिस तरह से जैसलमेर का रास्ता है, मतलब सालों तक इस बात का ध्यान नहीं रखा गया कि भारत की आर्मी बॉर्डर पर कैसे पहुंचेगी, वो उनके लिए सहज हो सके। आसपास जो सीमा के आखिरी क्षेत्र में जो गांव है, कई गांवों को हम देख करके आए, उन गांवों में हमने देखा कि आधुनिक सुविधाएं नहीं है। देश के वो भी नागरिक हैं, इस देश के वो भी नागरिक हैं, लेकिन उस देश देश में की जो सुविधाएं हैं वो उन तक उपलब्ध नहीं है। और पूरा जो है आप देखिए, यहाँ यदि जूम करके हम दिखा पाएँ आपको, ये वैधानिक चेतावनी लिखी हुई है। भारत माला इस इस सरकार के दौर में, मोदी narendra modi सरकार के दौर में जो भारत माला सड़क है वो भारत के बॉर्डर पूरी चारों तरफ सीमा को जोड़ने के लिए है और इसे भारत माला रोड नाम दिया गया है। ये भारत माला रोड है जो सड़क देखिए अभी गाड़ी जो आ रही है वो जैसलमेर से आ रही है, ये जैसलमेर से गाड़ी आ रही है और जैसलमेर से ये बाड़मेर की तरफ गाड़ी जा रही है। ये वापस बॉर्डर की तरफ गुजरात की गाड़ी है, गुजरात नंबर की गाड़ी है। लोग यहाँ हो सकता है कैमरा देख करके रुकना चाह रहे हों। ये वैधानिक चेतावनी लिखी है, भारत माला, भारत माला रोड क्षेत्र विदेशी यात्रियों के लिए प्रवेश वर्जित है। ये भारत माला रोड है, ये भारत की सीमा के चारों तरफ से ये जोड़ने के लिए बनाया गया शानदार सड़क। ये डेवलपमेंट आपको दिखाई दे रहा है, ये बदलाव है। ये देखिए, ये तनोट, तनोट रो, रोहिडी 15 किलोमीटर, तनोट 110 किलोमीटर। मैं पिछले साल जब गुजरात में चुनाव चल रहा था तो आ, उस समय में गुजरात होते हुए भी तनोट गया हुआ था, जैसलमेर गया हुआ था। 310 किलोमीटर यहाँ से तनोट है और ये रास्ता आपको दिखाई दे रहा है कैसे निर्माणाधीन कार्य चल रहा है ताकि लोग अब जैसे जैसलमेर आते हैं उसी ढंग से वो बाड़मेर बॉर्डर जो है मुनाबाव बॉर्डर पे जा सकें और लोग देख सकें कि हमारी सीमा क्या है, हमारी सेनाओं को सुरक्षित मिल सके। इसके उस तरफ जो पाकिस्तान का हिस्सा है तो आर्मी के लोगों को सुविधा हो सके और यहाँ जो आसपास के गांव हैं उस गांव के लोगों को सही में भारत में होने का सुकून मिल सके। कई गांव के लोगों से हमने बात की, ऐसा लगा कि जो सुविधाएं भारत के आम जन को है, देश के आखिरी छोर पर स्थित या यूं कहें देश के पहले गांव के नागरिकों को सुविधा क्यों नहीं है। 70 साल तक उनको ये सुविधाएं क्यों नहीं मिली? बिजली, पानी, सड़क, कोई सुविधा नहीं थी। अब धीरे धीरे देश का आखिरी गांव उससे जुड़ रहा है, ये सुकून देने वाला है। और ये भारत माला सड़क जो है एकदम से आपको दिखाई दे रहा होगा कि बिल्कुल नवीन सड़क नया बना है। इसी ढंग से बाड़मेर के लिए जो सड़क जो है वो भी इस तरफ से आप जाएंगे तो ऐसे ही सड़क बनेगा और पूरा ये, ये बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो सचमुच दिख रहा है सीमा पर कि बदलाव कैसे हो रहा है। क्यों सालों तक हमारे बॉर्डर एरिया को इग्नोर किया गया और इसकी चर्चा MEDIA में कभी क्यों नहीं होती है? क्यों राष्ट्रीय MEDIA इन चीज़ों पे कभी चर्चा नहीं किया कि हमारे सीमा के आखिरी क्षेत्र में सड़कें और सुविधाएं क्यों नहीं हैं? अब वो सुविधाएं हो रही हैं, आसपास के गांव को, देश के आखिरी छोर के गांव को भी लोगों को सुकून मिल रहा है। उन्हें लग रहा है कि हम अब तक भारत से कटे हुए थे, अब वो भारत से खुद को जुड़ाव महसूस कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।